जो cranial nerve को आप लोग अच्छे से पढ़ लेना, इसमें ये संरचना आप ध्यान रखना। ये वाला जो स्ट्रक्चर है इसको हम ब्रेन कहते हैं। ये वाला सेवेंथ ऑडिटरी है। ये जो नीचे आपको नर्व दिखाई रही है इसका नाम है लेटरलिस, ठीक है, टेंथ लेटरलिस है ना। और ये नाइन्थ नंबर पे है ग्लोसोफेरेंजियल, ठीक। ये पीछे वाला स्पाइनल कॉर्ड है और यहाँ से निकलने वाली जो नर्व है इसको हम क्या बोलते हैं, यहाँ पे इसको पढ़िए, इसको पोस्ट ट्रिमेटिक फेरेंजियल है ना, फेरेंजियल रीजन पर जा रही है, ठीक। और यह प्री ट्रिमेटिक है, है ना, हायोमैंडिबुलरिस है, मैंडिबुलरिस है और मैंडिबुलरिस है, ठीक है। एक्सटर्नस और इंटरनस है ना, सेवन्थ पोजीशन पे एक्सटर्नस और इंटरनस है, ठीक। इसके पहले यहाँ पे नेसल सैक दिख रहा है, उसके नीचे नेरिस दिख रहा है। ये बकैलिस है, बकैलिस सेवन्थ पोजीशन पर है, है ना, सेवन्थ नंबर की नर्व है, है ना। और मैक्सिलरिस है, सुपीरियर फिफ्थ नर्व है, मैक्सिलरिस इन्फीरियर फिफ्थ है, सुपीरियर और इन्फीरियर, ठीक है। और ये वाला जो है मैंडिबुलरिस है, ठीक है, मैंडिबुलरिस फिफ्थ है। तो यहाँ पे एक, दो और तीन आपको याद करना है, है ना, अपर पोजीशन पर मैक्सिलरिस में, हम्म, ठीक है। और उसके बाद मैंडिबुलरिस जो है, यहाँ पे आप एक नीचे, आप निचले लेयर पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे एक नर्व दिखाई देगी जिसका नाम मैंडिबुलरिस एक्सटर्नस सेवन्थ है, ठीक है। और एक्सटर्नस है और उसके जस्ट नीचे वाला इंटरनस है, इंटरनस सेवन्थ है, ठीक है। थर्ड का नाम है ऑक्यूलोमोटर है, है ना। और आपको सेकंड नंबर पे है ऑप्टिक, ये आपको दिखाई दे रहा है ऑप्टिक। फोर्थ नंबर पे है पैथेटिक, ठीक। ऑप्थेल्मिकस सुपरफिशियलिस फिफ्थ और आपका सेवन्थ, ठीक है बच्चों। और ये वाला जो है इसको पैलेटाइन ऑफ सेवन्थ बोलेंगे, ठीक। तो इसको ध्यान से अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक। इस Scoliodon का cranial nerve जो कि कितने होते हैं बच्चों, टेन पेयर होते हैं, ठीक। cranial nerve कितने होते हैं, देखिए दस जोड़ी होते हैं। और इनको आपको बहुत अच्छे से इनका लेबलिंग याद कर लेना है, ठीक है। डायग्राम बनाना है और इसको नामांकित करना है, लेबलिंग करना है, ठीक है।